मैं गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा हुआ हूँ और गवर्नमेंट स्कूल का तब मतलब क्या होता था कि बारिश हो गई, छुट्टी हो गई, लेकिन आज सिनेरियो बदल चुका है। सर्व शिक्षा अभियान है, आरटीई एक्ट है और गवर्नमेंट की इंटरवेंशन पॉलिसीज़ है, नेशनल इंटरनेशनल ग्रांट्स जो गवर्नमेंट स्कूल के लिए हैं वो प्लान्ड वे से आ रही हैं और खर्च भी हो रही हैं। क्या उससे क्वालिटेटिव चेंज आ रहा है? जहाँ पर जो इम्प्लीमेंट करनी है पॉलिसी मेकर है जो पॉलिसी बनाता है और जिसने पॉलिसी स्कूल में अप्लाई करनी है वो नॉर्मली प्रिंसिपल स्कूल्स के और हेड्स जहाँ टीचर्स होंगे ना, जहाँ टीचर इंचार्ज होंगे, अप्लाई किस पर होनी है? बच्चों पर होनी है। तो अगर वहाँ गैप रहेगा थोड़ा सा तो वो पॉलिसी बेटर रिजल्ट नहीं दे सकती। ये नहीं कह सकते कि चेंज नहीं आ रहा, लेकिन चेंज बहुत ज़्यादा स्लो है। लेकिन आज इतना अच्छा गवर्नमेंट स्कूल हो चुका है कि 20 साल पहले से कंपैरिजन करते हैं तो बिग चेंज उसको कहा जा सकता है। ऐसी जो पॉलिसीज़ आ रही हैं गवर्नमेंट की तरफ से, नॉर्मली मार्जिनलाइज्ड सेक्शन के लिए ज़्यादा आती हैं। उनमें से एक है हमारी गर्ल्स जो हैं स्कूल्स में पढ़ती हैं, जो कंटिन्यू हायर एजुकेशन तक पहुंच नहीं पाती। आज भी लिटरेसी लेवल जो है मेल फीमेल का रेशो जो बड़ा है, लेकिन फीमेल आज भी डाउन है। That is why government focus करती है कि हायर एजुकेशन तक फीमेल जो है, गर्ल्स जो हैं पहुंच सके। उसके लिए एक स्कीम जो है गवर्नमेंट की ग्रांट भी रिलीज़ हुई है, साइकोमेट्री टेस्ट है। वो सिर्फ साइकोमेट्री टेस्ट नहीं है, वो under guidance and counselling cell के अधीन जो प्रोसेस है एक, जिसका पर्पज़ है कि टेंथ क्लास की गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ने वाली लड़कियों को ये हेल्प गाइड किया जाए, काउंसिल किया जाए कि वो टेन प्लस वन में जब होंगी तो वो बेस्ट सब्जेक्ट्स कौन से चूज़ कर सकती हैं, बेस्ट सब्जेक्ट कौन से होंगे जिसमें उनको फ्यूचर में सक्सेस, सक्सेस कैरियर की या सब्जेक्ट की नहीं होती, लाइफ की भी होती है, इतना बड़ा उसको देखना होता है। तो सब्जेक्ट ऐसे चूज़ कर सके, वो सब्जेक्ट कैसे चूज़ कर सके कि सक्सेस मिले और उससे बेटर कैरियर, प्रोफेशन, ऑक्यूपेशन जो भी वो फ्यूचर में अर्निंग करना चाहते हैं उनको बेटर चूज़ कर सके। तो वो चूज़ कैसे होंगे, वो सक्सेस विद सेटिस्फेक्शन तक कैसे पहुंचेंगे अगर ये प्रोसेस साइंटिफिक होगा। तो साइंटिफिक कैसे होगा, साइकोलॉजी उसको कैसे देखती है कि ये मान लीजिए लर्नर है, इसमें यहाँ कलर बदल के यहाँ नीला कलर है, यहाँ पर कर दिया, ये मैंने ऊपर का पार्ट जो है ना ब्रेन बना दिया, ये बच्चा है और ये इसका ब्रेन का पार्ट है और एक यहाँ पर ऐसे मैंने दिल बना दिया। तो दो बातें जो अफेक्टिव डोमेन है, इमोशन, इमोशनल एस्पेक्ट है बच्चे का, प्रेफरेंस है, इंटरेस्ट है, एटीट्यूड है, जिस जो उसको अच्छा लगता है, सबसे पहले वो आइडेंटिफाई करना होता है।
उसको आइडेंटिफाई करने के लिए प्रोसीजर है साइकोमेट्रिक टेस्ट है, आगे चल के बात करते हैं। दूसरा है कि मुझे मान लीजिए एक ये अच्छा लगता है, साइकोमेट्रिक टेस्ट ने कहा, सेकंड इनको ये अच्छा लगता है, बीस प्रेफरेंसेस हैं, उनमें से ये तीन टॉप की निकाल ली, पर ये ज़रूरी नहीं है कि जो टॉप की मेरी प्रेफरेंस है, इंटरेस्ट है, मैं मान लीजिए बच्चा फैशन डिज़ाइनिंग में जाना चाहता है, मैंने जिन स्कूलों में ये किया है, कुछ कोई आर्मी में जाना चाहती हैं बच्चियाँ, कुछ पुलिस में जाना चाहती हैं, पर ये ज़रूरी नहीं है कि उनके ब्रेन की पोटेंशियल भी उसी में हाई हो। तो सक्सेस कैसे बनती है कि जहाँ पर उनके दिल की आवाज़, प्रेफरेंस, इंटरेस्ट, एटीट्यूड, अफेक्टिव जो अच्छा लगता है, एंजॉय करते हैं, क्या वो उसकी पोटेंशियल ब्रेन, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग है ना, वो भी हाई है। तो वो दो एरिया मिनिमम ये आइडेंटिफाई साइकोमेट्रिक टेस्ट से करने होते हैं कि क्या वो जो प्रेफर कर रहे हैं, टॉप की प्रेफरेंस निकाली, मान लीजिए एक दो तीन चार, और उनमें से सबसे ज़्यादा अच्छी पोटेंशियल किसमें है, जिसको आप एप्टीट्यूड भी बोल देते हो, मल्टीपल इंटेलिजेंस बोल सकते हो, स्पेसिफिक इंटेलिजेंसेस बोल सकते हो, जिससे उस खास एरिया में फॉर एग्जांपल टीचर बनना चाहते हैं, फैशन डिज़ाइनर बनना चाहते हैं, आर्मी में जाना चाहते हैं, पुलिस में, उस एरिया में सक्सेस हासिल कर सके। तो ये सारी स्कीम इसके लिए है। यहाँ दिल और दिमाग की मैचिंग उस बच्चे की होती है, उसके लिए सिर्फ साइकोमेट्री टेस्ट काफ़ी नहीं होगा, हाँ, उसके लिए प्लस कुछ और भी चाहिए। तो टोटल गाइडेंस क्या है इसकी, ये बात समझ लीजिए, खास करके जो गवर्नमेंट स्कूल्स के प्रिंसिपल्स हैं और गाइडेंस एंड काउंसलिंग सेल के इंचार्ज टीचर हैं, उनको ये समझ लेनी चाहिए कि टोटल गाइडेंस प्रोसीजर जो है, जिसको हम साइकोमेट्रिक टेस्ट बोल रहे हैं, वो बहुत तुच्छ और एररफुल भी हो सकता है, लेकिन इंपॉर्टेंट है अगर ध्यान से लगाया जाए तो। ये क्वांटिटेटिव अप्रोच है नंबर एक गाइडेंस की। दूसरी है क्वालिटेटिव अप्रोच, इनको मिक्स कर देते हैं, मिक्स मेथड अपनाया जाता है जो गाइडेंस में है, दोनों अप्रोच अप्लाई की जाती है। लेकिन जो क्वांटिटेटिव अप्रोच है उसमें टेस्ट होते हैं, इन्वेंट्रीज होती हैं, फॉर एग्जांपल है इंटरेस्ट, एप्टीट्यूड, इंटेलिजेंस है, पर्सनैलिटी टेस्ट है, नॉर्मली ये टेस्ट लगाए जा रहे हैं। तो उसमें बच्चे ने वो पेपर पेंसिल टेस्ट होते हैं, बच्चे ने जैसे एग्जाम देते हैं वैसे पेपर दिया जाता है, स्टेटमेंट पढ़ते हैं, क्वेश्चन पढ़ते हैं, उसका जवाब देते हैं, उस जवाब की क्या होती है, उसकी स्कोरिंग होती है, स्कोर लिख लिया मैंने, स्कोरिंग होती है। तो ये स्कोरिंग क्या हो गई, ये क्वांटिटेटिव हो गई। तो ये बड़ी स्पीड से काम हो सकता है, हालांकि इतनी स्पीड से नहीं होता, हो सकता। क्यों, कारण क्या है कि बच्चा जो है, गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे हैं, लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस से हैं, उनको शब्दों को समझने में टाइम बहुत लगता है। तो अगर ये भी स्पीड से करेंगे एरर होगी। मान लीजिए ये स्पीड से हो रहा है, साइकोमेट्रिक टेस्ट मैक्सिमम वाली है, ज़्यादा नंबर लगाने की ज़रूरत नहीं है, मेन लगाने की ज़रूरत होती है।
मोस्ट इंपॉर्टेंट is कि रेलेवेंट है, जो एम क्या है, सब्जेक्ट, कैरियर और बेटर लाइफ है ना बच्चों की, तो उसके मुताबिक जो टेस्ट लग रहे हैं है ना, तो वो टेस्ट लग गए, स्कोरिंग आ गई या प्रेफरेंसेस आ गई जो पीछे मैंने बताई है, इंटरेस्ट की आ गई, इंटेलिजेंसेस की आ गई, पर्सनैलिटी की आ गई, तो ये तेज़ी से पार्ट हो सकता है, तो ये स्पीड वाला काम हो सकता है, लेकिन इतनी स्पीड वाला भी नहीं हो सकता, क्योंकि जो स्पीड जब होती है तो एक्सीडेंट तभी होता है, एरर तभी होती है, तो हम मरते तभी हैं। स्पीड ने ही हमें मारा है, हमें मिडल पाथ अपनाना था। तो जब ये लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पर एक वक्त में लगेगा तो नेचुरली है कि हम राइट डाटा कलेक्ट कर नहीं पाएंगे, क्योंकि मैं एक रिसर्चर हूँ, इतनी पीएचडीज भी करवा चुका हूँ, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। जब रिसर्चर जाता है, फील्ड में जाता है, तो एरर क्या होती है, आगे चल के मैं वो एरर बता देता हूँ। वो मैं इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि वो एरर होने से बचा लीजिए इन बच्चियों के लिए। अगर गवर्नमेंट कर रही है तो आगे हमारी जिम्मेवारी है कि उनको सच में गाइडेंस मिल सके, एक रास्ता मिल सके, उनकी लाइफ थोड़ी सी बेटर हो सके, थोड़े से अच्छे सब्जेक्ट, थोड़े से अच्छा कैरियर वो चूज़ कर, उनको भी ऑक्सीजन थोड़ी मिल जाए, <laughs> वो भी थोड़ा अच्छा जी लें। एक करोड़ से ज़्यादा लड़कियां हमने भारत में जहां पूजा की जाती है वहां मार दी है, ख़त्म कर दी हैं। और आज जनसंख्या देख लीजिए। तो ये वापस आ जाइए। तो दूसरी अप्रोच क्या है, क्वांटिटेटिव ये होगी, स्पीड वाली, स्कोरिंग वाली ही ईजी है, है ना, लेकिन ये भी काउंसलर अच्छा है। अगर वन टू वन इंटरेक्शन होता है, बच्चों को शब्दों का मीनिंग बताया जाता है, उनको सेटिस्फाई किया जाता है, रिस्पॉन्स सही ढंग से लिया जाता है। अगर आ, तीसरा शख्स आके जिसको ट्रेनिंग नहीं है वो टेस्ट लगाता है, जब वो करता है तो एरर हो, ये डाटा ही कलेक्ट नहीं होगा, तो इसका सवाल अच्छे का पैदा नहीं होता। लेकिन the most important is qualitative approach. हम क्वांटिटेटिव से नहीं जीते, हम पाँच जमा पाँच करके नहीं जीते। हाँ, वो कैलकुलेशन बेसिक चाहिए, सब कुछ चाहिए, लेकिन हमारी ज़िंदगी क्वालिटेटिव है। हम बाज़ार में जाते हैं, क्वालिटी है, हम हंसते खेलते है ना ज़िंदगी जीते हैं, वो क्वालिटी है। तो बच्चे की राइट इन्फॉर्मेशन जो उसके ब्रेन में पड़ी है वो इंटरव्यू से सामने आती है। इंटरव्यू एक स्किल है जो हर शख्स अच्छी तरह से नहीं कर सकता। रिफ्लेक्टिव इंटरव्यू शायद कोई कोई कर सकता है। आप हैरान हो गए तो इस इंटरव्यू को जिससे हम मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन बच्चे से कलेक्ट करते हैं और उस इंफॉर्मेशन को उसकी लाइफ को सुधारने में लाते हैं, उसको बेटर करने में लाते हैं, प्रॉब्लम को सॉल्व करने में लगाते हैं, वो उसको हम क्या कहते हैं, काउंसलिंग कहते हैं। तो सच में तो ये है कि एक काउंसलिंग के काउंसलर जो है, क्योंकि मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ, जो अबनॉर्मल साइकोलॉजी के ये स्कीज़ोफ्रेनिया, डिप्रेशन है, है ना, पैरानॉइडिक, ऐसे केस हमारे पास आते हैं, फोबिया के आते हैं, बहुत केस आते हैं। तो वो केसेस को सॉल्व करने के लिए एक counsellor face to face two thousand charge कर लेता है, लेकिन इंडिया में काउंसलिंग का रिवाज नहीं है। ऑनलाइन वो 800 से 1000 तक चार्ज कर लेता है। तो वो स्किल्ड है, इसलिए उनको आप 2000 जो भी देते हैं देते हैं। तो यहाँ अगर अनस्किल्ड है तो वो इंटरव्यू से बेटर इन्फॉर्मेशन नहीं निकाल पाएगा। दूसरी बात आपकी इंटेंशन की है, आप मनी के लिए कर रहे हो, ये तो काउंसलर था जो मनी के लिए कर रहा था, है ना। एक काउंसलर है जो दिल से करना भी चाहता है कि इन बच्चों का भला हो जाए, तो वो तो ढूँढने ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि हम स्पीड के पीछे पड़े हुए हैं। तो ये क्वालिटेटिव, मैं ये बताना चाहता हूँ हेड्स को, प्रिंसिपल्स को, टीचर इंचार्ज को जो गाइडेंस काउंसलिंग के हैं, तो ये जो प्रोजेक्ट है गवर्नमेंट का हाई स्कूल की बच्चियों के लिए, तो वो बेसिकली ये इंटरव्यू प्रोसेस है। अगर किसी बच्चे ने गलत डाटा यहाँ दिया है, जल्दी से टिक लगा दिए हैं, तो वो इंटरव्यू से क्लियर हो जाएगा। ये गलती में इसके बड़े चांसेस आगे चल के बताता हूँ, गलतियाँ जो आपने करने होने से बचाना है अगर आपकी इंटेंशन है। अगर नहीं है तो रिस्पॉन्सिबल आप हैं, उसने देखना है, आपने देखना है। मेरा, मैं जो कर सकता था मैं इस वीडियो के ज़रिए कर रहा हूँ। तो ये इंटरव्यू प्रोसेस ऐसे हो कि बच्चों के जो है ये जो रिलायबल इन्फॉर्मेशन है ये पता चल जाए और इस इंफॉर्मेशन को बेटर सब्जेक्ट चूज़ करने के लिए यूज़ हो, कैरियर के लिए यूज़ हो। ये भी सफिशिएंट नहीं है कि एक बार इंटरव्यू से सब कुछ हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये प्रोजेक्ट यहाँ तक है, लेकिन इसके बाद फॉलोअप भी होता है, है ना, कि वो बच्चे सेटिस्फाई हैं जो सजेशन दिए गए थे। हो सकता है कि वो रियल में जाके पहले जो चूज़ किया था वो रियल में जाके मैच ना करे, तो फिर गाइडेंस की ज़रूरत पड़े। This is continuous process. तो अब ये समझ लेना चाहिए कि काउंसलिंग में बच्चों की सिर्फ सब्जेक्ट और कैरियर की नहीं, उनकी लाइफ की, कि उन्होंने उन्होंने खुश कैसे रहना है, क्योंकि ये लड़कियां हैं, इनकी समस्या क्या है कि ये लड़कियां हैं, इनको पता नहीं है कि इनके साथ क्या हो चुका है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी, मेरे पास 2000 से ज़्यादा लड़कियों के मैं काउंसलिंग जो कर चुका हूँ उनके केस हैं, <laughs> टेंथ में हैं, 16, 15, 17 साल की हैं, इनको खुद को नहीं पता कि इनके साथ क्या हो चुका है, इनको खुद को नहीं पता कि इनके साथ क्या हो रहा है, और इनको खुद को नहीं पता कि आगे क्या होगा। तो हम टीचर्स या प्रिंसिपल्स या पेरेंट्स को क्या पता होगा, नहीं पता होगा। तो क्योंकि बीइंग अ काउंसलर मेरे पास लार्ज डाटा है, मुझे पता है, that is why मैं पेन में रहता हूँ कि इनको जहाँ से बचा सकते हैं बचा लें। तो वो पार्ट अलग से है कि इनको उसके लिए भी सेंसिटाइज करना है, क्योंकि इनकी एक्सप्लॉयटेशन के लिए मेल पर्सन लगभग 90 परसेंट तैयार रहता है। तो जैसे कहते हैं ना, प्यार जो है वो कभी भी वो नहीं देखता। गुरदास मान साहब का गाना है ना, इश्क ना देखे जात, तो मैं कह रहा हूँ सेक्स भी जात नहीं देखता। तो वो भी एक्सप्लॉयटेशन के लिए कुछ भी, इड जो है सिगमंड फ्रायड की थ्योरी है, इस पर मैं कोशिश करूँगा अलग से जो केसेस हैं वो पेरेंट्स टीचर्स समझ सकें कि ये घटनाएँ होती हैं और सारी उम्र हमें पता नहीं होता, लाइफ तबाह हुई होती है, तो डिप्रेशन है, सुसाइड तक जो केस जाते हैं, तो दैट इज़ वाई रियलिटी को समझना होगा, ओपनली कुछ बातें करनी होगी, वो मैं अगले वीडियो में करूँगा। तो ये लड़कियों की लाइफ को बेटर करने का प्रोजेक्ट है, मैं ये समझता हूँ, और इसके लिए एक अच्छे काउंसलर और जिसका स्किल्ड इंटरव्यू, जिसके पास लाइफ का और कैरियर का, सब्जेक्ट का, साइकोमेट्री, इसका सभी का है ना एक्सपीरियंस है, उसको उसकी जो चुनाव करना है वो हेड्स ने करना है। एरर क्या हो सकती हैं, ये आप सावधानियां जो हेड्स हैं और टीचर्स हैं वो क्या रख सकती हैं। सबसे पहले जो psychometric टेस्ट लगाते हैं, लर्नर से एरर हो सकती है कि वो कहता है कि यार यार ये इतने टेस्ट इतने रिस्पॉन्स देने हैं, क्योंकि लार्ज नंबर ऑफ आइटम होती है ना, एक दिन में ही नॉर्मली लगाया जाता है, तो वो वहाँ पर बिना पढ़े ही टिक करता है। दूसरी भाषा की बहुत बड़ी समस्या है, बच्चों को उनकी मदर टंग के कई शब्द समझ नहीं आते जो साइकोलॉजिस्ट ने वो psychometric टेस्ट में रखे थे, है ना। दैट इज़ वाई कई तो इंग्लिश या हिंदी में या दूसरी भाषा में है, उनको कन्वर्ट करना ज़रूरी है हर हालत में। और फिर साथ में जब टेस्ट लग रहा है, मान लीजिए टेस्ट लग रहा है, तो इन्विजिलेटर का काम होता है वहाँ पर जो टेस्ट कंडक्ट कर रहा है कि बच्चे को समझाए कि ये पूछा गया है, ये पूछा गया है, आपस में बात नहीं करने देनी, ये पूछा गया है, तभी उसके मन की बातें सामने सही रूप से आएगी, तो गाइडेंस सही होगी। तो लर्नर यहाँ पर एरर कर सकता है, ऐसे ये मेन दो पॉइंट है। हेड्स प्रिंसिपल क्या कर सकते हैं कि क्योंकि प्रिंसिपल, ये सच है कि गवर्नमेंट स्कूल के प्रिंसिपल्स को मैनेज करना पड़ रहा है, उनके पास कई ऐसे ऐसी प्रॉब्लम है जो उनको ही देखनी पड़ती है, मैनेज करनी पड़ती है, तो वो करते हैं, नो डाउट वो सिंसियर हैं, ऐसी बात नहीं है, वो करते हैं, लेकिन उसके लिए उनको कुछ किसी और एरिया से कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, है ना। तो हो सकता है वो ऐसे काउंसलर को चूज़ कर लें या ऐसी जो है साइकोमेट्री टीम को चूज़ कर लें कि थोड़ा सा क्वालिटी कम हो जाए और किसी और एरिया में हमारा स्कूल का, वो बिल्कुल ठीक है, गलत नहीं है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर है उनका बच्चियों की उसका सवाल है। तो मेरे ख्याल में बेटर काउंसलर को चूज़ करना ये इनकी ज़िम्मेवारी होगी। ऐसे ही टीचर गाइडेंस जो सेल के इंचार्ज हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनकी एरर क्या हो सकती है। नॉर्मली टीचर या दूसरे टीचर आके कह देते हैं कि जल्दी जल्दी फिल कर दो, जल्दी जल्दी कर दो, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी भी ऐसे ही होता है, अरे ये चलता ही है, ये कोई फॉर्मेलिटी है, है ना। तो कोई भी कह सकता है, कोई भी कह सकता है, ऐसे मत कहना, कम से कम ऐसे मत कहना, और उनको सफिशेंट टाइम देना। ये दोनों की जिम्मेवारी है कि काउंसलर को सफिशेंट टाइम दो कि psychometric टेस्ट अच्छे से लग जाएं और जो फॉलोअप उनका इंटरव्यू है, जो ग्रुप इंटरव्यू है, जैसे भी वो क्वालिटेटिव टेक्निक से इंटरेक्शन करके है ना, बच्चों की असलियत सामने आती है, उनको बेटर गाइडेंस मिलती है, बेटर चॉइस होती है, तो वो करने देना। काउंसलर तो कर सकते हैं, काउंसलर बहुत ज़्यादा बड़ी गलतियाँ कर सकते हैं। सबसे पहले वो काउंसलर जो सिर्फ पैसे के लिए काम करेंगे, पहली है, पहले सबसे पहले काम होना है कि ये उस उस कुदरत का काम है, उस परमात्मा का काम है। दूसरा अपनी ज़मीर के लिए काम है, तीसरा इन बच्चियों की बेनिफिट के लिए काम है। तो वो काउंसलर बेस्ट होगा। वो मेरे ख्याल में वेरी सॉरी डिफ़िकल्ट होगा, कोई बात नहीं है, लेकिन ऐसे काउंसलर होंगे जो इंटरव्यू स्किल उन जिनकी अच्छी हो और जो बच्चों से मिनिमम क्वेश्चन में, मिनिमम टाइम में सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले आएँ। ये लंबी प्रोसेस है, बहुत energy consuming, that is why दो हज़ार रुपया लेते हैं एक घंटे का, दो हज़ार लेते हैं। और कितनी बार वो काउंसलिंग होती है। मेरे पास इतने केस हैं, मेरे से दुख नहीं देखा जाता, मैं इसलिए काउंसलर बना, और मैं काउंसलर पहले बना, बाद में मेरी एमएससी साइकोलॉजी <laughs> वगैरह प्रोसेस डिग्री बाद में ली गई है। तो काउंसलर ने ये ध्यान रखना है और ये एरर को बचा सकते हो अगर आप अवेयर्ड हो। तो मेरे ख्याल में अब तक जो हो चुका है इस वीडियो को देखने से पहले उस, उस उसको भूल जाइए, लेकिन आगे क्या बेटर हो सकता है, तो ये हेड्स के लिए, टीचर के लिए, लर्नर के लिए ये वीडियो है। आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हो, है ना, बात कर सकते हो। कोई भी परफेक्ट आंसर नहीं है, कोई परफेक्ट काउंसलर नहीं है। वो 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 जो बैठा है वो परफेक्ट है, जिसको हम देख नहीं रहे, है ना, पहले उनको देख लो, पता चलेगा फिर परफेक्ट है। आ, तो आ, हम क्या कर सकते हैं, ये वीडियो क्यों बनाया, मैं ये चाहता हूँ जो एरर्स जो हैं, एरर्स कम हो जाएं, ये मैं चाहता हूँ। मैं जो चाहता हूँ कि टोटल प्रोसेस ये हो जाए, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं चाहता, थोड़ी सी। मैं ये चाहता हूँ इन एक क्लास में जितनी बच्चियाँ हैं उनकी एक की लाइफ भी चेंज होती है ना, तो ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल है। अदरवाइज़ अगर एटीट्यूड नेगेटिव होगा लर्नर्स का, हेड्स का, टीचर्स का, काउंसलर का, है ना, नैरो होगा, तो आप हज़ार स्कूल में ये सब कुछ कर ले, कुछ नहीं होगा। तो आपकी इंटेंशन ज़रूरी है। हमने मर जाना, एक दिन ख़त्म हो जाना है, तो जो हम करते हैं, जो सोच के हम करते हैं, वो ज़्यादा इन, इंटेंशन, इरादे किससे करते हैं, है ना। अच्छे इरादे से करोगे तो वो कर्म बहुत ज़्यादा बड़ा है, देखने में उतना ही लगेगा। अगर बुरे इरादे से करोगे वो नॉर्मल अच्छा भी काम दिखाई दे रहा है, लेकिन बहुत डाउन होगा। इंटेंशन पॉजिटिव रख के ये काम कीजिए। जितनी भी आपकी इंटेंशन, जितनी भी एनर्जी है, जितनी भी आपकी हेल्थ है, जितने भी आप बिजी हो, उसमें आप थोड़ा सा अगर ये कर सकते हैं, that is all. Doctor Tirath Singh, learn to actualise.